हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम हिन्दी_व्याकरण में टॉपिक पढ़ेंगे कारक। कारक के बारे में हम जानेंगे कारक किसे कहते हैं और इनके भेद के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम कारक के बारे में जानेंगे, कारक की परिभाषा। तो वाक्य में आए संज्ञा या सर्वनाम आदि शब्दों का क्रिया के साथ संबंध बताने वाले शब्द कारक कहलाते हैं। अब वाक्य में जिसके द्वारा क्रिया की सिद्धि हो उसे कारक कहते हैं। ठीक है, तो ये कारक की परिभाषा। अब कारक के भेद देखेंगे हम कि कारक के कितने भेद होते हैं। तो बच्चों कारक के आठ भेद होते हैं। कौन-कौन से और इनकी विभक्तियां चिन्ह भी हैं। तो जैसे कारक है कर्ता, विभक्ति है ने, कर्म को, करण से के द्वारा, संप्रदान के लिए को, अपादान से अलग करना, संबंध का के की, रा रे री, अधिकरण में पर, संबोधन हे अरे अहो। तो ये कारक हैं, इनके भेद हैं और ये विभक्ति चिन्ह है। तो अब कारक के हमने भेद देखे, यानी कर्ता कारक, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, संबोधन, ये कारक के भेद। अब नीचे सभी कारकों के चिन्ह या विभक्तियां दी गई हैं, जैसे हमने अभी पढ़ा था, यानी कर्ता ने कर्म को, करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से अलग होने के अर्थ में, संबंध का के की रा रे री, अधिकरण में पार, संबोधन हे अरे। तो ये कारक के भेद और इनकी विभक्ति चिन्ह। अब देखिए सबसे पहले हम कर्ता के बारे में पढ़ेंगे। कर्ता कारक क्या होता है? तो क्रिया को स्वतंत्र रूप से करने वाले को कर्ता कारक कहते हैं। यानी जो जैसे राम ने रावण को मारा, तो रावण को किसने मारा? राम ने। तो यहाँ पे क्या है, राम जो है वो कर्ता कारक है। अमित ने आम खा लिया, तो यहाँ पे अमित जो है वो कर्ता कारक है। शिक्षक छात्रों को पढ़ाते हैं, यहाँ पे शिक्षक है वो कर्ता कारक है। लड़का खेल रहा है, तो लड़का जो है वो कर्ता कारक है। यानी क्रिया को जो स्वतंत्र रूप से कार्य करने को कहता है वो कर्ता कारक होता है। जो यहाँ पे राम, अमित, शिक्षक, लड़का, ये सब है कर्ता कारक। अब कर्ता कारक क्रिया को करने वाले को कर्ता कारक कहते हैं, जैसे हमने पढ़ा। अब यहाँ, यहाँ देखते हैं रवि ने खाना बनाया, तो यहाँ पे रवि ने, तो ये हो गया कर्ता कारक। बच्चा दूध पी रहा है, तो यहाँ पे बच्चा, ये हो गया कर्ता कारक।
आगे देखते हैं कर्म कारक। वाक्य में क्रिया का प्रभाव जिस शब्द पर पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। जैसे रावण ने, राम ने रावण को मारा, तो यहाँ पे रावण जो है वो कर्म कारक है। राम ने किसको मारा? रावण को। तो रावण जो है वो कर्म कारक है। गोविंद गेंद खेल रहा है, श्याम किताब पढ़ रहा है, महेश सेब खा रहा है। तो यहाँ पे रावण, गेंद, किताब, सेब, ये सब क्या है? कर्म कारक है। यानी कर्म कारक भी देखा हमने, जिस प्रकार कर्ता क्रिया का फल पड़े उसे कर्म कारक कहते हैं। माँ खाना बना रही, बनाती है, अध्यापक छात्र को पढ़ाते हैं। तो यहाँ पे कर्म कारक क्या हुआ? खाना और छात्र, ये कर्म कारक। अब तीसरा हम देखते हैं करण कारक। करण का अर्थ है साधन। क्रिया को करने के लिए जिस साधन का इस्तेमाल किया जाता है उसे करण कारक कहते हैं। अथवा क्रिया की सिद्धि में कर्ता के प्रमुख सहायक को करण कहते हैं। करण कारक कर्ता जिसकी सहायता से काम करता है उसे करण कारक कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए, पिताजी कलम से लिखते हैं, तो पिताजी किससे लिख रहे हैं? कलम से। से विभक्ति आ रही है इसमें, तो ये करण कारक हैं। हम विभक्ति से इनको पहचान सकते हैं। बच्चा गेंद से खेलता है, तो ये क्या हुआ? गेंद से करण कारक। तो यहाँ पे विभक्ति से हम इनको पहचानेंगे, कलम से, गेंद से, ये हो गया करण कारक। अब देखिए संप्रदान कारक। अब देखेंगे आगे हम संप्रदान कारक। तो संप्रदान का अर्थ होता है देना, यानी जिसे कुछ दिया जाता है या जिसके लिए कोई कार्य किया जाता है। जैसे वागीश मित्र को कलम देता है, तो यहाँ पे क्या है? वागीश मित्र को कलम देता है, यानी कुछ दिया जाता है जिसके लिए कोई कार्य किया जाता है। तो यहाँ पे कलम किसको दे रहा है? मित्र को दे रहा है। मैं आपके लिए किताबें लाया हूँ, किसके लिए लाया किताबें? आपके लिए। तो ये हो गया संप्रदान कारक। माँ ने बच्चों को खिलौने दिए, तो यहाँ पे खिलौने किसको किसने दिए? माँ ने बच्चों को दिए। तो यहाँ पे बच्चों हैं वो संप्रदान कारक हैं। अध्यापक ने छात्रों को किताबें बांटी। अब अध्यापक ने किताबें किसको बांटी? छात्रों को। तो यहाँ पर मित्र, आपके लिए, बच्चों, छात्रों, ये सब संप्रदान कारक हैं। अब संप्रदान कारक में जैसे हमने अभी पढ़ा था कि जिसके लिए कार्य किया जाए उसे संप्रदान कारक कहते हैं। अब यहाँ पे हम दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैंने माँ के लिए साड़ी खरीदी, भाई ने बहन को उपहार दिया। इन दोनों उदाहरण में संप्रदान कारक है माँ के लिए और बहन को, ये दोनों संप्रदान कारक हैं। अब आगे हम देखते हैं अपादान कारक। अपादान का अर्थ है जुदाई, अलग होना, जिसे कोई वस्तु अलग होती है वह अपादान कारक होता है। जैसे पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं, गिरते हैं, तो यहाँ पे पेड़ से ये क्या है, अपादान है, क्योंकि पत्ते अलग हो रहे हैं पेड़ से। तो हमने अभी देखा था कि अपादान का अर्थ हुआ जुदाई यानी अलग होना। तो यहाँ पे पेड़ से पत्ते गिरते हैं, तो यहाँ पे पत्ते अलग हो रहे हैं पेड़ से, तो ये अपादान कारक है। हिमालय से गंगा निकलती है, तो यहाँ गंगा किससे निकल रही है, अलग कहाँ हो रही है, हिमालय से, तो यहाँ पे हिमालय है जो अपादान कारक है। वह मकान छोड़कर चली गई, तो यहाँ पे छोड़कर, वह छोड़कर चली गई किससे अलग हो रही है, मकान से, तो ये अपादान कारक है। मोहन मुंबई से आज ही आया है, तो मोहन जगह छोड़कर आया है मुंबई को, यानी वहाँ से जगह छोड़ के आया है, तो यहाँ पे अपादान कारक हो गया मुंबई। ठीक है बच्चों, जैसे हम हमने अभी अपादान कारक के बारे में पढ़ा, जैसे संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जिससे अलग होने का बोध हो वह अपादान कारक कहलाता है। जैसे यहाँ पर भी हम वही उदाहरण देखते हैं, पेड़ से पत्ता गिरा, मेज से पुस्तक गिरी, तो इन दोनों उदाहरण में पेड़ से पत्ता नीचे गिर रहा है, अलग हो रहा है, और मेज से पुस्तक गिर रही है तो पुस्तक अलग हो रही है, तो ये दोनों उदाहरण अपादान कारक के उदाहरण हैं। अब आगे हम देखते हैं संबंध कारक, जहाँ एक व्यक्ति अथवा कोई वस्तु का किसी दूसरे व्यक्ति अथवा वस्तु से संबंध प्रकट हो। जैसे विशेष कई बार इस कारक में विभक्ति चिन्ह का, के, की के स्थान पर वाला, वाली, वाले आदि शब्द का प्रयोग भी किया जाता है। तो जहाँ पर एक व्यक्ति अथवा कोई वस्तु का किसी दूसरे व्यक्ति अथवा वस्तु से संबंध प्रकट हो, कैसे? जैसे अधिकार, राम का घर या राम वाला घर, तो ये अधिकार है। कर्तव्य, प्रेम के उपन्यास, परिमाण सौ मील की दूरी और मोल भाव तीस रुपए के चने। तो बच्चों ये हमने अभी संबंध कारक पढ़ा। अब देखते हैं संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी एक वस्तु या व्यक्ति का संबंध दूसरे वस्तु के साथ जाना जाता है उसे संबंध कारक कहते हैं।
जैसे एक बार और उदाहरण हम देखते हैं, नंदिनी के पापा आए हैं, तो यहाँ पे विभक्ति चिन्ह देखिए नंदिनी के, तो ये है संबंध कारक, संबंध बता रहे हैं, यानी नंदिनी के पापा है, संबंध है। रमन की कमीज नीली है, तो यहाँ पे रमन की कमीज नीली है, तो कमीज और रमन के बीच में संबंध है कि ये रमन की कमीज है, तो ये संबंध कारक के उदाहरण हैं। अब देखिए बच्चों, आगे हम देखते हैं अधिकरण कारक। क्रिया का स्थान संबंधी या काल संबंधी आधार अधिकरण कहलाता है। जैसे स्थान संबंधी अधिकरण कारक, पुस्तक मेज पर रखी है, तो यहाँ पे जो मेज है वो अधिकरण कारक है। पिताजी घर में है, तो ये घर में है, ये अधिकरण कारक है। जैसे काल संबंधी अधिकरण कारक, परीक्षा दिसंबर में होगी, तो जो दिसंबर है वो अधिकरण कारक है। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ, तो यहाँ पे जो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर है वो अधिकरण कारक है। अब अधिकरण कारक हमने अभी पढ़ा, यानी क्रिया के आधार को बताने वाला संज्ञा का रूप अधिकरण कारक कहलाता है। एक बार हम वापस से उदाहरण देखते हैं। टोकरी में फल रखे हैं, यानी फल किसमें रखे हैं? टोकरी में, तो ये अधिकरण कारक है। मेज पर कंप्यूटर रखा है, अब कंप्यूटर किस पे रखा है? मेज पर, तो ये अधिकरण कारक है। अब आगे हम देखते हैं बच्चों संबंध संबोधन कारक। तो संबोधन कारक की परिभाषा देखेंगे, समझेंगे पहले इसे, संबोधन कारक क्या होता है। तो संज्ञा के जिस रूप से किसी को पुकारने या संबोधन करने का भाव प्रकट हो उसे संबोधन कारक कहते हैं। जैसे अरे मोहन यहाँ आओ, तो यहाँ पे पुकारा जा रहा है, मोहन को बुलाया जा रहा है, अरे मोहन यहाँ आओ, तो ये संबोधन कारक का उदाहरण है। भाइयों और बहनों, तो यहाँ पे किसे संबोधन किया जा रहा है? भाइयों और बहनों को। हे भगवान मेरी रक्षा करो, तो यहाँ पे मेरी रक्षा करो किसे पुकार रहा है? हे भगवान को। तो यहाँ पे अरे मोहन, भाइयों और बहनों, हे भगवान, तो यहाँ पे ये सब संबोधन कारक है। जैसे हमने अभी संबोधन कारक के बारे में जाना, यानी संज्ञा के जिस रूप से किसी को पुकारने या सावधान करने का बोध होता है उसे संबोधन कारक कहते हैं। अरे भाई मेरी बात सुनो, तो ये क्या है? संबोधन कारक। बच्चों आज हमने ये कारक का चैप्टर पूरा किया। कारक का चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। आपको अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे अगले चैप्टर के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।